हलो एवरिवन आज हम मोटर स्किल एक्टिविटीज करने वाले हैं तो चलो हम स्टार्ट करते हैं फर्स एक्टिविटीज है क्लचर एक्टिविटीज तो यहां पर मैंने कुछ क्लिप्स लिये हैं आपको घर में कप्रे सुखाने के लिए जो क्लिप्स यूज करते हैं वो आपको लेना है तो यहाँ पर हमें इन दो फिंगर्स की मुमेंट करना है तो चलो धिरे धिरे आप भी मेरे साथ इस तरह से फिंगर्स की मुमेंट किजिये ओके यह जो मैंने क्लिफ लिये है यह दो फिंगर्स में है तो मैं इसे स्लोली स्लोली ऐसे दो फिंगर्स की मुमेंट कर रही है ओके स्लोली स्लोली आपको आपकी फिंगर्स की मुमेंट स्लोली करनी है ओके बेटा यह है हमारी क्लच और एक्टिविटी हमारी सेकंड एक्टिविटी है स्पंज एक्टिविटी इस एक्टिविटी के लिए मैंने दो बाउल लिये हुए है एक बाउल खाली है और दुसरे बाउल में पानी है हमें इस एक्टिविटी में इस बाउल का पानी दुसरे बाउल में शिप्ट करना है स्पंज की मदद से तो चलो स्टार्ट करें ये स्पंज है देखें यहां पर वाटर शिप्ट हो गया है तो आपको ऐसे घर में करके देखना है उसी तरह इस activities में भी उंगली योकी exercise होती है हमारी third activity है rolling activity इस activity में आपको एक रब पेपर लेना है कोही भी old news paper और any rub book paper तो आपको एक पेपर लेके उसे इस तरह से crush करना है देखो मैंने इस तरह से crush किया और इसे मैंने उंगली योकी मुमिन से इसका मैंने बना दिया बॉल चलो तरह से मैंने इस paper लेके इसे भी मैंने इसा प्रस किया उंग्लियों की मुमेंस है और इसका भी मैंने बना दिया बॉल क्या बना दिया मैंने बॉल इसी तरह से आपको ऐसे बॉल बनाना है इसी तरह से ये तिनों भी मोटर्ज की एक्टिविटीज घर में बार बार करना है ताकि आपके उम्रियों की exercise हो सके जो पेन पकड़ने और लिखने के लिए help होती है ओके बेटा ये तीनों भी activity आपको घर में करके देखनी है ओके बाई